आज हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर विद्यार्थियों और युवाओं में आत्महत्या की घटनाएं प्रकाश में आने लगी हैं। कभी गौर से सोचा आपने, इन आत्महत्या की घटनाओं का मूल कारण क्या है? ये विद्यार्थी, ये युवा अपनी ज़िंदगी के खिलाफ नहीं है। फिर भी कुछ बातें महत्वपूर्ण हैं। विद्यार्थियों और युवाओं के भीतर महत्वाकांक्षाएं हैं, प्रतिस्पर्धा है, ईर्ष्या है, बड़ी-बड़ी आकांक्षाओं को पूरा करना चाहते हैं और जब इस ज़िंदगी में उन्हें ऐसी सफलताएं मिलती हुई दिखाई नहीं पड़ती हैं, उनके जीवन में निराशा प्रवेश करती है और उनका मन जो तरह-तरह के जाल, तरह-तरह के सपने, तरह-तरह की आकांक्षाएं उनके भीतर पैदा करता रहता है, उन आकांक्षाओं के पूरा होने की संभावना जब समाप्त होने लगती है तो ज़िंदगी को ही समाप्त कर देने का विकल्प उनके सामने खड़ा हो जाता है। यही कारण है युवाओं में हीनता की भावना आती है और उस हीनता की भावना से बचने के लिए आत्महत्या का विकल्प चुनना उनके लिए मजबूरी बन जाता है। इन मन के जालों से युवा पीढ़ी को मुक्त करना अनिवार्य है। उनके भीतर समझ की क्रांति पैदा करना जरूरी है, तभी मन के इन जालों से हमारे देश के युवा मुक्त हो सकते हैं। इसीलिए मैं कहता हूं, धर्म और अध्यात्म जीवन के किसी विशेष मोड़ पर आरंभ नहीं किए जाने चाहिए। जीवन धर्म और अध्यात्म का प्रारंभ उसी बिंदु से होना चाहिए जिस बिंदु से मनुष्य का जीवन प्रारंभ होता है। मनुष्य का जीवन प्रारंभ होता है जब से बच्चा समझदार होता है। जब बच्चा समझदार होता है, उसकी समझ के साथ-साथ अध्यात्म और धर्म जीवन जीने की कला के रूप में उन्हें सिखाया जाना चाहिए। शिक्षा का महत्वपूर्ण अंग होना चाहिए हाउ टू लिव लाइफ, इस जीवन को आनंद से कैसे जिया जाए। और science divine के माध्यम से जीवन जीने की इसी कला को बचपन से ही सिखाने का अभियान चलाया जाना जरूरी है। इसीलिए मैं कहता हूँ, nurturing childhood with love and meditation, बचपन से ही ध्यान और प्रेम की दीक्षा तथा आधुनिक ज्ञान और विज्ञान की विश्व स्तरीय शिक्षा।
बच्चों को बचपन से ही ध्यान और प्रेम की दीक्षा उपलब्ध कराई जाए तो निश्चित रूप से बच्चे मन के इस प्रकार के जालों से मुक्त हो सकेंगे। महत्वाकांक्षा का जहर, ईर्ष्या का जहर, गला घोंट प्रतियोगिता का जहर और आधुनिक युग की तमाम सारी मानसिक बीमारियों का जहर जो उनके भीतर पैदा हो रहा है उसे रोका जा सकेगा और देश के युवाओं को अशांति, तनाव और आत्महत्याओं से पैदा होने वाली विभीषिका से बचाया जा सकेगा।